Guys, page industries limited का शेयर आज के दिन भी गिरा है 0.56 परसेंट के आसपास। जिन लोगों को नहीं पता पेज इंडस्ट्री क्या करती है तो यहाँ ये नाम देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा। वैसे तो बहुत सारे काम ये करती है, लेकिन मेन जो इसका ब्रांड है वो है जॉकी का। और जिन लोगों को अभी तक इसका प्राइस नहीं दिखा वो प्राइस देख लें। एक शेयर का प्राइस है थर्टी सिक्स नाइन वन फाइव। तो जो दो हज़ार पाँच हज़ार वाले बजट वाले हैं वो इसको इग्नोर कर सकते हैं, बट किसी चीज़ को सीखने में कोई बुराई नहीं है, तो आप ये देख सकते हैं, ठीक है। अभी हम लोग इसे डिस्कस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये हमारे Monthly बाइंग लेवल के आसपास है और इसका ऑल टाइम का चार्ट देखेंगे तो आपको एक कंसिस्टेंटली ऊपर जाता हुआ स्टॉक दिखेगा, जिसमें बीच-बीच में इन्वेस्टमेंट के मौके यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे मिलते रहते हैं, ठीक है। तो वैसा ही एक मौका देखने में यहाँ पे भी लग रहा है, तो यही हम लोग चेक करेंगे कि ये इन्वेस्टमेंट का मौका है या फिर कोई धोखा है। अब देखिए हम लोग इसमें कुछ मेन चीज़ें ही देखेंगे। अब इसमें इसका आर ओ सी और आर ओ ई देख के इसकी बेइज्जती नहीं करना चाहते हम लोग, है ना। तो आगे बढ़ते हैं मेन चीज़ों पे, जो कि है इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न। इसमें हम लोग देख लेंगे कोई चेंजेस है क्या। तो एक चेंज दिख रहा है मुझे कि इसमें थोड़ी बहुत एक एक परसेंट की सेलिंग कहीं कहीं हम लोग को देखने को मिल रही है, ठीक है। तो प्रमोटर इसमें एक एक परसेंट के आसपास बीच बीच में कम करते जा रहे हैं, लेकिन वो जा किसके पास रहा है? वो जा रहा है डी आई आई के पास। देखिए यहाँ से ये देखिए बढ़ गया, यहाँ से ये देखिए बढ़ गया, इवन पहले भी बढ़ गया, इसमें भी बढ़ गया, ठीक है। तो यहाँ पे एक कमी आई थी बस, उसके अलावा और बाकी टाइम पे ये हमेशा बढ़ा है। लेकिन उसके उलट में आप देखेंगे तो एफ आई आई इसमें सेलिंग करते जा रहे हैं, ठीक है, इसमें थोड़ी बहुत सेलिंग करते जा रहे हैं। लेकिन फिर भी जो इनकी होल्डिंग है इंडिविजुअल भी, एफ आई आई की होल्डिंग बीस परसेंट से ज़्यादा, डी आई आई की होल्डिंग बीस परसेंट से ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव चीज़ है ये, ठीक है। और ऐसे ही नहीं ये शेयर इतना महंगा हो गया, थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का एक शेयर है। तो देखिए ये शेयर, अ, बिगनर्स के लिए भी और एक्सपीरियंस वाले जो हैं उनको तो पता ही है, लेकिन बिगनर्स के लिए भी ये शेयर ख़राब नहीं है। कई बार बोल चुका हूँ किसी शेयर को बाय करना है या नहीं, उसके लिए हमको सिर्फ दो चीज़ें देखनी है। नेट सेल्स ऊपर जा रहा है, प्रॉफिट भी लॉन्ग रन में ऊपर जा रहा है, ठीक है। तो दोनों चीज़ें पॉजिटिव है। अब देखिए यहाँ पे इसके कैंडल वाले चार्ट पे हम लोग देखेंगे तो ये Monthly कैंडल का चार्ट है, ठीक है। थोड़ी बहुत वॉलेटिलिटी आपको दिख रही होगी। अब इसको हम लोग बहुत छोटा कर देंगे तब आपको ये इस तरह का दिखेगा, ठीक है। तो खैर वो अलग बात है। अब इसमें दो लेवल्स बन रहे हैं, ठीक है। एक बन रहा है हमारा Monthly लेवल, तो Monthly लेवल कहाँ बन रहा है? ये है थ्री सिक्स ज़ीरो सिक्स फाइव का, ये है जुलाई मंथ का, ओके। इस महीने का, अ, जुलाई मंथ का ये टारगेट है थ्री सिक्स ज़ीरो सिक्स फाइव। तो ये है Monthly टारगेट। और एक, अ, टारगेट और, अ, आसपास में है, वो है ईयरली, जो पहला टारगेट हमारा होता है वो भी पास में है, वो है थ्री फोर सेवन नाइन ज़ीरो का, ओके। तो दो टारगेट पास में है। अब ये जुलाई में अगर यहाँ पे आ जाता है तो क्या इसे बाय कर लें या फिर थर्टी फोर थाउजेंड का वेट करें? देखिए अलग-अलग स्ट्रैटेजी हो सकती है आपकी। मैं क्या करने वाला हूँ मैं बता रहा हूँ। मैं यहाँ पे थर्टी सिक्स ज़ीरो सिक्स फाइव पे थोड़ी सी, अब थोड़ी सी भी तो बहुत हो जाती है इसमें क्वांटिटी, तो मैं इसमें बहुत थोड़ी सी क्वांटिटी लेने वाला हूँ। और अगर बाई चांस ये गिर के three four seven nine zero के भी नीचे चला जाता है तो मैं वहाँ पे भी थोड़ा सा और ऐड करूँगा। और इन केस अगर ये हमारे ईयरली जो फाइनल और सेकंड जो लेवल होता है वहाँ अगर चला गया, जो कि कितना है ट्वेंटी एट फाइव हंड्रेड के नीचे, ठीक है, तो ट्वेंटी एट फाइव हंड्रेड के नीचे बाई चांस ही किसी भी रीज़न से गिरा तो इसमें मैं अपनी जो अच्छी खासी क्वांटिटी है वो लूँगा, ठीक है। बहुत जल्दी में मैंने सब कुछ बता दिया। Monthly लेवल कितना thirty six zero six five, yearly पहला लेवल three four seven nine zero और मेरा फाइनल इन्वेस्टमेंट लेवल अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ का है, ठीक है। तो लेवल जितना हो ऊपर होगा उतनी ही छोटी क्वांटिटी में लूँगा, लेवल जितना ज़्यादा नीचे होगा उतनी ज़्यादा क्वांटिटी में लूँगा। ये मेरा प्लान है। आपका क्या प्लान है कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में।